हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे suzlon energy की स्पिनिंग टॉप कैंडल बनी है इसके अंदर, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, कुछ नया सीखे दोस्तों, ऐसी जानकारी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम बात करेंगे। सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को अभी के अभी अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर। हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें। और सबसे पहले हम इसके आज के कारोबार की बात करते हैं। बात करेंगे पहले तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर देखेंगे तकरीबन आज डिलीवरी कितनी उठी, तो यहाँ पर एक्चुअली जो है 16 करोड़ और 19 लाख के आसपास की जो है यहाँ पर डिलीवरी उठी है। ट्रेड टू ट्रेड सेगमेंट में है तो जितने शेयर ट्रेड हुए उतने ही जो है डिलीवरी हुई थी, हुई होगी। बयालीस रुपये और अस्सी पैसे के ऊपर क्लोजिंग रही, लेकिन जो यहाँ पर बायस खड़े हैं वो बयालीस रुपये और तीस पैसे के ऊपर खड़े हैं, तो इसका क्लोजिंग प्राइस जो है ये माना जाएगा। तो आगे देखते हैं, आगे बढ़े उससे पहले आप हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखा करें। ये तीन दिन पहले का वीडियो है, आप देख सकते हैं। एस एम सी ग्लोबल एक सौ एक रुपये के ऊपर हमने शेयर किया था और कल ही इसने एक सौ दस रुपये के ऊपर ये गया था, उसने हाई बनाया था। और उसके बाद देखिए तो ये कल के दिन I R F C का शेयर जो है हमने शेयर किया था तिहत्तर रुपये के ऊपर। आज इसके अंदर पाँच परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली। कब से ये ठंडा पड़ा हुआ था और आप देख सकते हैं आज के दिन की अगर बात करें तो दोपहर के बाद अच्छा खासा इसके अंदर तेज़ी देखने को मिली। ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर भी ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। कुछ शेयर के अंदर जो है तुरंत तेज़ी आती है दोस्तों, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न ले, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस देखा ज़रूर करें क्योंकि उसके अंदर जो है आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। आगे देखते हैं, सबसे पहली बात है कि ये स्पिनिंग टॉप जो है होती है कैंडल स्टिक, वो होती क्या है? रेड कलर की भी होती है, ग्रीन कलर की भी होती है। ये बेरिश के मतलब कि इसको कह सकते हैं, इसको बुलिश। और ख़ास करके जब शेयर के अंदर तेज़ी आती है तब ये स्पिनिंग टॉप जो है बनती है, तब जो है एक रिवर्सल का साइन एक हो सकता है, पॉसिबिलिटी हो सकती है प्रॉफिट बुकिंग की। और जब शेयर का प्राइस नीचे आता है तब जो स्पिनिंग टॉप बनती है कैंडल, उसके बाद एक जो है तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, हम सबको पता है कि सुजलोन के अंदर अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पर आई है। और अब यहाँ पर ऊपरी लेवल के ऊपर ये थोड़ा सा जूम किया हुआ चार्ट है, इसको आप अच्छे से देख सकते हैं। ये देखिए तो बिल्कुल एक स्पिनिंग टॉप जो है, स्पिनिंग टॉप कैंडल कैंडल जैसी यहाँ पर जो है बनी हुई है। और यहाँ पर जो है आज की संभावना ऐसी लग रही है कि मतलब कि इसके अंदर जो है प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। और पिछली बार भी कई बार मैंने बोला, आज के दिन भी अगर देखेंगे कि दोपहर के बाद अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग आई थी, चालीस रुपये के आसपास का इसने लो बनाया था। जब ये चवालीस रुपये के ऊपर था, अचानक से एक जो है करेक्शन आया दोपहर के आसपास, और उसके बाद जो है इसके अंदर हल्की सी फिर रिकवरी भी आई। तो किसी ने कहीं ना कहीं किसी ने जो है अच्छी खासी इसके अंदर जो है माल बेचा है। साथ ही साथ दोस्तों इसके ऊपर वीकेंड के भी हम वीकेंड के ऊपर इसके फंडामेंटल के ऊपर भी चर्चा करेंगे, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। अब आरएसआई की बात करें, डेली इसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो अगेन रिक्वेस्ट की सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इसके ऊपर हम डेली अपडेट लाते हैं। आरएसआई की जो है डेली हम इसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। आज भी इसका आरएसआई देखें तो डेली चार्ट के ऊपर 85 के ऊपर है।
तो अब इसका वीकली चार्ट के ऊपर हम अगर इसका आरएसआई देखेंगे तो वो भी 86 के ऊपर पहुंच गया है। मंथली चार्ट के ऊपर देखेंगे तो वो तो जो है 90 के ऊपर पहुंच गया है। तो कहीं ना कहीं ऐसी ये जो है ये संभावना, एक पॉसिबिलिटी की अगर बात करें तो ये जो है अभी यहाँ पर ज़्यादा लग रही है। मतलब कि मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर जो है प्रॉफिट बुकिंग या थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है। अब कितना करेक्शन आता है वो वक्त बताएगा। अभी इसका जो है 21 दिनों का मूविंग एवरेज लगाया है। डेली चार्ट के ऊपर अगर देखेंगे, सपोर्ट की अगर बात करें, अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है, करेक्शन आता है तो कहाँ तक जा सकता है। तो सबसे पहली बात कि ये जो 21 नीचे की जो वाइट कलर की लाइन है, 21 दिनों के मूविंग एवरेज के पास जो है पिछली बार इन्होंने जो है सपोर्ट लेने की कोशिश की, जैसे कि यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर इसने हल्का सा इसको एक दिन तोड़ा था, उसके बाद थोड़ा सा ऊपर आया था। तो जैसे कि 21 दिनों का मूविंग एवरेज देखा और अब सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है हम देखेंगे, और जो कि एक आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स, उसके लिए जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। और डिसीजन जो है वो आपका रहेगा, आप क्या करना चाहते हैं। ये जो आरएसआई है और ये स्पिनिंग टॉप कैंडलस्टिक पैटर्न है, उसके ऊपर जो है आप नज़र रख सकते हैं। जो भी सिचुएशन बनती है टेक्निकल चार्ट के ऊपर अगर बात करें तो suzlon energy अभी अगर देखिए इसका प्राइस बयालीस रुपये के आसपास है। तो जैसे कि यहाँ पर देखा कि कई बार जो है इसने इस 21 दिन के मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट लिया, और ये मूविंग एवरेज भी अगर देखें तो हर दिन चेंज भी होती है। अभी ये ऊपर जा रही है तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये 37 से लेकर 38 तक भी जाए। तो पहला सपोर्ट अगर देखें तो यहाँ पर इसको मिल सकता है। आगे देखते हैं, उससे भी पहले का एक सपोर्ट जो है इसको ये चालीस रुपये के आसपास मिल सकता है, जो कि आज ही यहाँ पर इसने एक सपोर्ट लिया। एक ये राउंड फिगर नंबर भी है, ये छोटा सा सपोर्ट भी यह इसको मिल सकता है। अब जो है इसके पहले सपोर्ट जो है इसकी हम यहाँ पर देख लेते हैं। पहला सपोर्ट जैसे कि ये चालीस रुपये, दूसरा सपोर्ट अगर देखें तो अड़तीस रुपये के आसपास, और तीसरे सपोर्ट की अगर बात करें तो वो जो है यहाँ पर इसने एक गैप सा छोड़ा है थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास। तो ये तीनों ही सपोर्ट के ऊपर जो है आप नज़र रख सकते हैं। और अगर अब रजिस्टेंस की बात करें तो कल भी इसके ऊपर हमने चर्चा की थी। पहला रजिस्टेंस मुझे अभी भी जो है यही लग रहा है और आज भी वही हुआ, ऊपर गया चवालीस रुपये तक, उसके बाद वहाँ से करेक्शन आया। तो पहला रजिस्टेंस तो जो है अभी ये करंट मार्केट प्राइस जो अभी ये अवेलेबल है उसी के आसपास, जैसे कि तैंतालीस रुपये के आसपास, एक फोर्टी टू रुपये से लेकर फोर्टी थ्री रुपीज़, ये एक जो जोन है पहला रजिस्टेंस यहाँ पर दिख रहा है। दूसरे रजिस्टेंस की बात करें तो वो फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास दिख रहा है और आज भी जो है चवालीस रुपये के आसपास इसने वहाँ पर रजिस्टेंस फेस किया था। तो यहाँ पर और ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की, तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर जो है आप अपनी नज़र रख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। दूसरे वीडियोस भी हमारे ज़रूर देखें, हमारी कम्युनिटी पोस्ट जो होती है उसके ऊपर भी हम कुछ ना कुछ जो है शेयर करते रहते हैं, तो वो भी आप ज़रूर देखा करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.